Hi Bachapari, this is your educator Shubham Pathak and welcome to the second lecture of our chapter Power Sharing. Civics का पहला चैप्टर है जिसका आज सेकंड लेक्चर है। आज पूरा चैप्टर खत्म कर लेंगे। POWER SHARING एक ऐसा चैप्टर है जिसमें हम पढ़ते हैं कि डेमोक्रेसी में जब ताकत को शेयर किया जाता है, जब पावर को शेयर किया जाता है तो क्या रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं और जब शेयर नहीं किया जाता है तो क्या कुछ हो जाता है। लास्ट क्लास में हमने श्रीलंका और साथ में belgium की कहानी पढ़ी थी। दोनों ही कहानियों से हमें कुछ ना कुछ सीखने को मिला। तो आज हम वहीं से चैप्टर को शुरू करेंगे कि हमें दोनों कहानियों से क्या सीखने को मिला। साथ में we will learn कि POWER SHARING डिजायरेबल क्यों है, यानी कि POWER SHARING क्यों करनी चाहिए, फिर किस किस तरीके से पावर शेयर हो सकती है डेमोक्रेसी में। हम साथ में ये भी पढ़ेंगे कि हमारे इंडिया में इसमें से कौन से तरीके की पावर शेयर होती है, horizontal, vertical, political party, social groups के बीच में, प्रेशर मूवमेंट्स, प्रेशर ग्रुप्स और मूवमेंट्स के बीच में। अच्छा, ये जो PDF आपको दिख रही है, जिस PDF से मैं पढ़ा रही हूँ, जिस पीपीटी से मैं पढ़ा रही हूँ, वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक की तरह अवेलेबल है फॉर फ्री ऑफ कॉस्ट। कोई ऐप डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। और अगर ये सारे के सारे नोट्स एक जगह पे चाहिए तो you can join my Telegram channel, जिसका लिंक भी आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लेना भाई, उसमें कोई भी अपडेट आती है सीबीएसई की तो मैं सबसे पहले बताती हूँ, कोई वीडियो आने वाली होती है तो बताती हूँ, कोई लेटेस्ट न्यूज़ होती है आपसे आपके सिलेबस से रिलेटेड तो बताती हूँ, कोई टिप्स एंड ट्रिक्स होती हैं तो भी बता देती हूँ। ठीक है, चलिए स्टार्ट करें। दिख रहा है सबको भाई? Can you people see and hear me clearly? Am I audible and visible to you बच्चे पार्टी? हाँ जी, मेरा नाम है shubham pathak. अब शुभम नाम क्यों रखा वो तो मेरे माँ बाप से पूछिए। अच्छा लगा उनको रख दिया, उन्होंने सोचा थोड़ी तो मेरे सारे बच्चे मेरे से यही पूछते रहेंगे। हाय लेजिटिमेट गवर्नमेंट मैम, आगे पता चलेगा बच्चा, आस्था सब बताऊंगी। लेजिटिमेट गवर्नमेंट का मतलब होता है कि जायज गवर्नमेंट। जायज और नाजायज वर्ड तो आपने मूवीज में बड़ा सुना होगा, है ना। जायज, कोई भी चीज जायज तब होती है जब किसी की मंजूरी से की जाती है, ठीक है, कंसेंट से की जाती है। जब किसी का कंसेंट इन्वॉल्व नहीं होता उस चीज में तो उसे इलेजिटिमेट, नाजायज बोला जाता है। तो जायज तरीके की सरकार डेमोक्रेसी को इसीलिए बोलते हैं क्योंकि उसमें लोगों की मंजूरी होती है, लोग अपने कंसेंट से अपना वोट दे के जो है सरकार चूज करते हैं। Anyway, let's come back to the chapter. We have learn two stories, one of Belgium and one of Sri Lanka. Belgium की कहानी में हमने देखा कि कैसे रीजनल डाइवर्सिटी होते हुए भी सरकार ने रीजनल डाइवर्सिटी को अकोमोडेट करने के लिए कॉन्स्टिट्यूशन में 23 सालों के अंदर 4 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किए और इससे belgium में जो सिविल वॉर की कंडीशन बन सकती थी वो कंडीशन कभी बनी ही नहीं। इनफैक्ट belgium की डेमोक्रेसी पूरे यूरोप में ही नहीं पूरी दुनिया में फेमस भी हो गई। श्रीलंका के केस में हमने देखा कि कहाँ रीजनल डाइवर्सिटी को सरकार ने नजरअंदाज किया, तमिल लोगों की डिमांड्स को, नीड्स को, एस्पिरेशंस को इग्नोर किया, उन्हें एलियनेटेड फील कराया और उसी का एक रिजल्ट निकला तमिल और सिन्हाला के बीच की सिविल वॉर, जो कहीं जाके 2009 में खत्म हुई थी। देश का इतना सारा नुकसान हो गया उससे, डेमोक्रेसी का तो हुआ हुआ।
सो इन दोनों कहानियों से हमें ये समझ में आता है कि दो रीजंस तो ऐसे पक्के हैं जिनकी वजह से डेमोक्रेसी में power sharing होनी चाहिए। पहली बात तो आप ये सोचो कि डेमोक्रेसी से पहले दुनिया में क्या होता था। हम हिस्ट्री की किताबों में पढ़ रहे हैं, हमने आपको फ्रेंच रेवोल्यूशन क्लास 9th में पढ़ाया है, क्लास 10th में rise of nationalism in Europe पढ़ाया है, नेशनलिज्म इन इंडिया भी पढ़ाया है। सारी कहानियों में आपने एक बात जो देखी होगी सारे चैप्टर्स के बीच में, वो ये है कि डेमोक्रेसी से पहले राजा का राजपाट हुआ करता था या बड़े देश जो हैं पावरफुल देश छोटे देशों पे कब्जा जमा के बैठा रहते थे। मतलब कि जिनके ऊपर राज किया जाता था उनसे पूछा नहीं जाता था कि हम आपके ऊपर राज करें कि नहीं करें। डेमोक्रेसी ने ये सारा का सारा कुछ बदल दिया। डेमोक्रेसी में सिटीजन्स खुद वोट देके अपने लीडर्स को चूज करते हैं। तो एक बात याद रखो कि पहला कारण कि डेमोक्रेसी में power sharing होनी चाहिए वो ये है कि अगर डेमोक्रेसी में power sharing नहीं होगी तो डेमोक्रेसी में दंगे हो जाएंगे। ठीक है, प्रूडेंशियल रीजन का क्या मतलब होता है? Reason which is a result of our learnings through experiences. बोलते हैं ना अपनी गलतियों से सीखना चाहिए या अपनी सक्सेस से भी सीखना चाहिए। बेसिकली अपने एक्सपीरियंस से कुछ ना कुछ सीख लेनी चाहिए। तो प्रूडेंशियल रीजन वो कारण होता है जो कारण अपने अपने आपने एक्सपीरियंसेस से सीखा होता है। जैसे आपको मालूम होगा, मान लो आप क्लास 10th में यूनिट टेस्ट के लिए नहीं पढ़ रहे हो, कम नंबर आ रहे हैं, तो हाफ ईयरली तक जाते जाते आपको समझ आ जाएगा कि भाई ये वाले चैप्टर पे कम ध्यान देंगे तो इसमें नंबर कटने के चांसेस हैं। You will learn from your own experiences. Similarly in democracies case हमने ये सीखा है कि अगर पावर को शेयर नहीं किया जाता है तो सोसाइटी में कॉन्फ्लिक्ट आते हैं, और पावर को लोगों के बीच में, समुदायों के बीच में, कम्युनिटी के बीच में अगर शेयर कर दोगे तो सोशल ग्रुप के बीच में कॉन्फ्लिक्ट की सिचुएशन, कॉन्फ्लिक्ट की पॉसिबिलिटी 100% तो नहीं कह सकते भाई, इतना 100% प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, बट हाँ डेफिनेटली जो पॉसिबिलिटी है वो बहुत कम हो जाती है दो समुदायों के बीच में लड़ाई होने की, अगर उन दोनों के पास ही पावर शेयर्ड है तो। power sharing से पॉलिटिकल ऑर्डर मेंटेन रहता है। भाई ऑब्वियसली सरकार के ऊपर उंगलियां नहीं उठ रही है क्योंकि सरकार जो है पावर शेयर करके चल रही है, कॉन्स्टिट्यूशन में जो है सारे समुदाय के साथ पावर शेयर की हुई है, सोसाइटी का हर एक ग्रुप, चाहे वो ट्रांसजेंडर कम्युनिटी है, विमेन है, मेन है, हिंदी लैंग्वेज है, तमिल लैंग्वेज है, इस्लाम है, चाहे हिंदुइज्म है, चाहे क्रिश्चियनिटी है, जब सारे के सारे तरीके के सोशल ग्रुप्स खुश हैं, उनके साथ पावर शेयर्ड है, तो पॉलिटिकल ऑर्डर तो मेंटेन रहेगा, सरकार पे उंगलियां नहीं उठेंगी, मेजॉरिटी की टायरनी नहीं होगी। टायरनी का मतलब क्या होता है बच्चा? टायरनी का मतलब होता है अत्याचार। क्या होता है मतलब? अत्याचार। तो मेजॉरिटी कम्युनिटी, चाहे वो मेजॉरिटी कास्ट ग्रुप है, चाहे मेजॉरिटी जेंडर है, चाहे मेजॉरिटी रिलीजन है, हावी नहीं होंगे माइनॉरिटी पे। ऑब्वियसली एक चांसेस होते हैं मेजॉरिटी के हावी होने के, क्योंकि मेजॉरिटी वाली कम्युनिटी ज्यादा नंबर में होती है। तो ज्यादा नंबर वाली कम्युनिटी अगर किसी बात पे अड़ गई, जो लोग ही ज्यादा हैं, जिस कम्युनिटी में लोग ही ज्यादा हैं, तो ऑब्वियसली कम संख्या वाली कम्युनिटीज को कुछ ना कुछ ऑपरेशन झेलना पड़ेगा। लेकिन असली डेमोक्रेसी में क्योंकि पावर को इस तरीके से शेयर किया जाता है कि माइनॉरिटी भी सिक्योर फील करे, मेजॉरिटी भी सिक्योर फील करे, मेजॉरिटी की वजह से माइनॉरिटी को कोई भी अत्याचार या ऑपरेशन का सामना ना करना पड़े। सो प्रूडेंशियल रीजन, हमने अपने एक्सपीरियंसेस से, दुनिया की डेमोक्रेसीज की एक्सपीरियंसेस से सीखा है that power sharing helps reduce the conflict in the society, brings political stability. दूसरा कारण इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, दूसरा कारण है मॉरल रीजन। बच्चा, मॉरल का मतलब क्या होता है? मॉरल का मतलब होता है वैल्यू ओरिएंटेड। वैल्यू मतलब कि आपके क्या संस्कार है, मॉरल का मतलब संस्कार एक तरीके से, राइट। तो एक अच्छे बच्चे का संस्कार क्या होता है? अच्छे स्टूडेंट का संस्कार उसे ये बोलता है कि उसे अच्छे से पढ़ाई करनी चाहिए। एक अच्छे टीचर का संस्कार ये बोलता है कि उन्हें अच्छे से पढ़ाना चाहिए, निरपक्ष होके, बिल्कुल किसी की साइड नहीं लेनी चाहिए। सही, यही सारे मतलब किसी रोल के अकॉर्डिंग हम किसी चीज को एट्रीब्यूट करते हैं। स्टूडेंट का काम है पढ़ना, टीचर का काम है पढ़ाना। तो अगर आप वो रोल अच्छे से निभा रहे हो तो यानी कि आप अच्छे स्टूडेंट हो, अच्छे टीचर हो, अच्छे पेरेंट हो, अच्छे बच्चे हो, सब कुछ है, राइट। सिमिलरली जब हम डेमोक्रेसी की बात करते हैं, डेमोक्रेसी एज अ सिस्टम को देखते हैं, तो हम बात ही ये करते हैं कि उसमें लोगों की सारी की सारी ओपिनियंस को साथ लेके चला जाए। राजा थोड़ी पूछता है प्रजा से कि मैं ये डिसीजन लूं या लूं, डिक्टेटर थोड़ी पूछता है अपनी प्रजा से कि मैं ये डिसीजन लूं या लूं। हिटलर ने थोड़ी पूछा था ज्यूज लोगों से कि तुम्हें मार दूं कि छोड़ दूं, ऑब्वियसली उसने जो मन किया उसने किया। सो डेमोक्रेसी में क्या होता है, power sharing की जाती है, क्योंकि डेमोक्रेसी power sharing की, सॉरी power sharing democracy की स्पिरिट है, आत्मा है एक तरीके से। अगर power sharing का कॉन्सेप्ट आप डेमोक्रेसी में से अलग कर दोगे तो डेमोक्रेसी खोखली हो जाएगी। ऐसा पानी क्या जो प्यास ना बुझाए, राइट? ऐसा टीचर ही क्या जो अच्छा पढ़ाए ना। तो सिमिलरली ऐसी अच्छी डेमोक्रेसी आप बोल ही नहीं सकते जहां पे लोगों के साथ पावर शेयर नहीं की हुई है। तो डेमोक्रेसी का एक तरीके से संस्कार है, एक वैल्यू है, एक मॉरल सिस्टम है which talks about sharing the power. People have a right to be consulted on how they are to be governed. क्योंकि डेमोक्रेसी से पहले ऐसी सरकारें चलती थी, ऐसी सत्ता चलती थी जहां पे लोगों से नहीं पूछा जाता था कि उनके लिए क्या डिसीजन लिया जाना है। तभी तो डेमोक्रेसी दुनिया में आई। धीरे धीरे करके फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद, अमेरिकन रेवोल्यूशन के बाद लोगों ने डेमोक्रेसी की मांग करनी शुरू की। तो डेमोक्रेसी में लोगों से सलाह मशवरा, कंसल्टेशन की जाती है कि भाई आपके लिए क्या डिसीजन लेना चाहिए। तो एक जायज तरीके की सरकार, एक जायज सरकार यानी कि लोगों के कंसेंट से बनी हुई सरकार, जैसे कि डेमोक्रेसी, एक जायज तरीके की सरकार वही होती है जो सिटीजन्स का पार्टिसिपेशन मेक श्योर करती है कि सिस्टम के अंदर हो। भाई सरकार क्या है डेमोक्रेसी में, सरकार क्या है? बोलते हैं ना सरकारी नौकरी तो है। क्यों बोलते हैं ये वर्ड, क्यों हम यूज करते हैं कि सरकार जो है लोगों के लिए काम करती है? क्यों?
क्योंकि वो एक्चुअल में ट्रुथ है। हम सारे लोग संसद में जाके नहीं बैठ सकते, संसद इतना बड़ा नहीं है, तो हम लोगों को अपने हिसाब से अपने क्लास के मॉनिटर यानी कि अपने लीडर्स चूज करने पड़ते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट या मेंबर ऑफ विधानसभा एमएलए चूज करने पड़ते हैं। वो हमारे बिहाफ पे क्या लेते हैं, डिसीजन लेते हैं, राइट। तो उनका काम है कि डिसीजन हमारे अकॉर्डिंग ले, हमारे पार्टिसिपेशन को मेक श्योर करे, हमसे पावर शेयर करे, डिसीजन में हमारे ओपिनियंस को इंक्लूड करे, and that is what is the moral reason behind power sharing in democracy. तो जहां प्रूडेंशियल रीजन ये कहता है कि अगर power sharing नहीं करोगे तो दंगे हो जाएंगे, वहीं मॉरल रीजन ये एस्टैब्लिश करता है कि power sharing डेमोक्रेसी के लिए एक वैल्यूएबल एस्पेक्ट है। चमका कि नहीं चमका? दोनों के दोनों रीजन समझ आए कि नहीं? आएगा ये क्वेश्चन 3 मार्क्स का बोर्ड एग्जाम में, ठीक है जी, 3 मार्क्स का आएगा। हम 3 में से 3 लेके आएंगे, 2 ही हमारे पास पॉइंट्स हैं लेकिन हम 3 में से 3 लेके आएंगे, ठीक है। चलो आगे चलते हैं फॉर्म्स ऑफ power sharing पे। लेकिन उससे पहले समझो कि बहुत टाइम तक ये लोगों को ये भी समझ नहीं आता था, जब मोनार्की वगैरह चलती थी, पूरी दुनिया में राजा का राजपाट वगैरह चलता था, डेमोक्रेसी कहीं पे भी एग्जिस्ट नहीं करती थी, तो लोगों को खुद भी समझ नहीं आता था कि एक इंसान के हाथ में जो पावर है ना वो गलत बात है। लोगों को लगता था राजा है, राजा को जो अच्छा होगा कर लेगा, रानी है जो अच्छा होगा कर लेगी, राइट। तो लोगों को लगता था कि एक इंसान जब तक डिसीजन ले रहा है या ले रही है तब तक डिसीजन जल्दी भी आएगा और डिसीजन अच्छा भी आएगा। धीरे धीरे लोगों को समझ आया कि यार एक इंसान में इतना विश्वास थोड़ी कर सकते हैं, वो भी आखिर इंसान ही है, इंसान अच्छे भी कदम उठा सकते हैं, इंसान बुरे भी कदम उठा सकते हैं। तो वहां से डेवलप हुआ ये एक तरीके का नैरेटिव जहां पे it was felt that if the power to decide is dispersed, मतलब कि डिसाइड करने की पावर को ही अगर आप बांट दोगे तो किसी एक इंसान के हाथ में पावर रहेगी ही नहीं, शायद डिसीजन क्विकली नहीं आएंगे। ऑब्वियसली जब आप बहुत सारे मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट के साथ कोई सलाह मशवरा करते हो, बहुत सारे मिनिस्टर साथ में बैठ के डिसीजन लेते हैं डेमोक्रेसी में, तो राजा तो बेशक फिर भी जल्दी डिसीजन ले लेता है, हाँ मुझे ये लड़का पसंद नहीं आ रहा है इसको सूली पे चढ़ा दो। लेकिन डेमोक्रेसी में डिसीजन लेट जरूर आते हैं, लेकिन उसमें सबका ओपिनियन होता है और क्वालिटी ऑफ डिसीजन अच्छा होता है। इसीलिए हम डेमोक्रेसी में किसी एक पोजीशन के हाथ में या किसी एक पर्सन के हाथ में सारी पावर नहीं देते हैं, हम पावर को हमेशा डिवाइड करके रखते हैं। तो there are some different forms of power sharing in modern democracy, modern day democracy. हमारे इंडिया में देखो, एक बात बता रही हूँ, बार बार ये बच्चों का डाउट आता है, 2 साल से तो मैं देख रही हूँ, हमारे इंडिया में ये जितने भी तरीके दिए हैं power sharing के, ये सारे फॉलो होते हैं। तो India has all of them, ये बात तो आप गांठ बांध लीजिए। हमारे यहाँ हॉरिजॉन्टल power sharing भी है, वर्टिकल भी है, प्रेशर ग्रुप मूवमेंट भी है, डिफरेंट सोशल ग्रुप भी है, पॉलिटिकल पार्टी वाला भी है, ठीक है। कोई इसमें नहीं भी लिखा होगा वो भी होगा शायद, बट दुनिया की सारी डेमोक्रेसी में ये सारे के सारे तरीके के फॉर्म्स ऑफ power sharing हो ऐसा जरूरी नहीं है। जो एक तरीके का power sharing हर डेमोक्रेसी में होता है फिर से बोल रही हूँ, जो एक तरीके का फॉर्म ऑफ power sharing हर दुनिया की डेमोक्रेसी में होता है वो है number 1। Number 1 is in all the democracy. बाकी सारा डिपेंड करता है कि आप कौन से देश की बात कर रहे हो। In our case India has all of them. So let's talk about the first form of democracy. इतना चमका बच्चा, घर के बाहर बारिश आ रही है भाई मेरे, तो तुम्हारे घर के बाहर आ रही है कि नहीं आ रही है, बोलो तो। क्लास 10th के इंपॉर्टेंट चैप्टर्स का एक वीडियो बना हुआ है, देख लो वो। Ma'am power shared can be more than 4 group in any country, is it fixed in? हाँ, सब कुछ कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा होता है, डिपेंडिंग अपॉन कौन से कंट्री की बात करें। चमका भाई, दिनेश को चमक गया, अधिश्री को चमक गया, हाँ जी बहुत बढ़िया। सृष्टि क्या समझ नहीं आया बताओ बच्चा। भक्ति पहले हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल पढ़ाने तो दे, डिफरेंस में बाद में बताती हूँ। मैं अच्छी लग रही हूँ, thank you जी। मैं कहाँ से हूँ? मैं हरियाणा से हूँ, फरीदाबाद में मेरा जन्म हुआ है। चलिए, मम्मी पापा यूपी से हैं। और कुछ <laughs> हॉरिजॉन्टल power sharing की बात करते हैं। हॉरिजॉन्टल का क्या मतलब होता है? ऐसे लेटी हुई लाइन, इस लेटी हुई लाइन को आप हॉरिजॉन्टल लाइन बोलते हो। वर्टिकल लाइन होती है ऐसे सीधे खड़ी हुई line. हॉरिजॉन्टल power sharing हर डेमोक्रेसी में देखने को मिलती है। आपने क्लास 9 में फ्रेंच रेवोल्यूशन पढ़ा है, उसमें आपने पढ़ा था कि एक फ्रांस का फिलोसफर था मोंटेस्क्यू नाम का। मोंटेस्क्यू फ्रेंच रेवोल्यूशन के टाइम पे बोल के गया था कि पावर राजा के हाथ में नहीं रहनी चाहिए, पावर जो है 3 पार्ट्स में डिवाइडेड रहनी चाहिए, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी। देखो तभी हम आपको फ्रेंच रेवोल्यूशन या यूरोप के रेवोल्यूशन के बारे में बताते हैं, क्योंकि जो बातें जहां से निकली है उनको वहां का क्रेडिट मिलना चाहिए। तो मोंटेस्क्यू की कही हुई बात है ये, that power should be divided between legislature, executive and judiciary, जो बाद में जाके दुनिया की सारी डेमोक्रेसी में देखने को मिलती है। Starting from American democracy to Indian democracy, we all have power shared among legislature, executive, judiciary. अब बच्चा लेजिस्लेचर होता क्या है? L for legislature, L for leaders. याद रखना लेजिस्लेचर में हमारे लीडर्स आते हैं। लीडर का मतलब हमारे एमपीज आएंगे, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, संसद में जो लोग बैठते हैं, जो लोग विधानसभा में बैठते हैं, स्टेट में बैठते हैं, यानी कि एमएलएज, वो भी इसी में आ जाएंगे। जुडिशरी में कौन आते हैं? जजेस आते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट हो, हाई कोर्ट हो, वो सारे के सारे जजेस एंड लॉयर किस में आ जाएंगे? सारे के सारे जजेस और लॉयर, जिस भी तरीके का जुडिशियल सिस्टम है वो पूरा जुडिशरी में आ गया। एग्जीक्यूटिव में कौन लोग आते हैं? एग्जीक्यूटिव में आते हैं सिविल सर्वेंट। सिविल सर्वेंट के अलावा गवर्नर आ गए, है ना, प्रेसिडेंट आ गए।
और सिविल सर्वेंट्स आ गए, ये आपके एग्जीक्यूटिव में आते हैं। तो हमारे तरीके की डेमोक्रेसी पूरी दुनिया की डेमोक्रेसी में एक्चुअली हॉरिजॉन्टल power sharing होता है। इसमें क्या होता है कि ऐसा नहीं है कि जुडिशरी एग्जीक्यूटिव से अच्छी है या लेजिस्लेचर एग्जीक्यूटिव से अच्छे हैं, तीनों के अलग अलग रोल है डेमोक्रेसी में। लेजिस्लेचर का काम है लॉज बनाना, जुडिशरी का काम है लॉज का पालन होते हुए देखना, एग्जीक्यूटिव के अपने अलग रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज होते हैं। बट यहाँ पे कोई भी जो हिस्सा है वो एक दूसरे से ऊंचा या नीचा नहीं होता, तीनों जो है इंपॉर्टेंट होते हैं डेमोक्रेसी के लिए, इक्वली इंपॉर्टेंट होते हैं, इक्वली वैल्यूएबल होते हैं। इसीलिए इस फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी को बोला जाता है हॉरिजॉन्टल फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी। देखो, जब वर्टिकल लाइन खिंचती है, ये वर्टिकल लाइन है, यहाँ पे पॉइंट ए है, यहाँ पे पॉइंट बी है, तो मैं ये बोल सकती हूँ कि पॉइंट बी की हाइट पॉइंट ए से ज्यादा है, ये वर्टिकल लाइन का सिस्टम है। लेकिन अगर हॉरिजॉन्टल लाइन है, यहाँ पे पॉइंट ए है, यहाँ पे पॉइंट बी है, तो क्या पॉइंट ए की हाइट पॉइंट बी से ज्यादा है? नहीं जी, दोनों इक्वल लेवल पे। इसीलिए इसे हॉरिजॉन्टल power sharing बोला जाता है, क्योंकि यहाँ पे तीनों के तीनों जो ऑर्गन्स हैं डेमोक्रेसी के, legislature, executive and judiciary, all are at the same level, all have the same level of powers. Power अलग अलग है, किन चीजों पे वो लॉज बना सकते हैं, किन चीजों पे वो डिसीजन ले सकते हैं, वो चीजें अलग अलग हैं, but nobody is more और nobody is less powerful, no organisation, none of the organs can exercise unlimited power. किसी के पास भी इतनी यहाँ पे जरूरत नहीं है कि कोई अनलिमिटेड पावर को एक्सरसाइज कर सके। हर ऑर्गन जो है, इसे ऑर्गन बोला जाता है, ऑर्गन सिस्टम। जैसे बॉडी में ऑर्गन्स होते हैं, किडनी होती है, लिवर होता है, हार्ट होता है, सबका अपना अपना काम है। ऐसा तो नहीं है कि भाई हार्ट ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हार्ट लिवर निकाल दोगे तो भी बॉडी चल जाएगी, नहीं, बॉडी के लिए सारे ऑर्गन्स का एक साथ काम करना जरूरी है। सिमिलरली इस तरीके की डेमोक्रेसी में क्या होता है कि सारे ऑर्गन्स एक साथ फंक्शन करते हैं, किसी के साथ भी अनलिमिटेड पावर अटैच नहीं होती है। हर ऑर्गन एक दूसरे पे चेक रखता है, निगरानी रखता है। अगर कोई भी ऑर्गन ज्यादा पावर इकट्ठी करने की कोशिश करता है तो बाकी जो ऑर्गन्स हैं वो उसे डांट डपट लगा देते हैं। तो रिजल्ट क्या निकलता है लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी की तरह हॉरिजॉन्टल power sharing करके कि डेमोक्रेसी में बैलेंस ऑफ पावर बना रहता है। इन इंस्टीट्यूशंस के बीच में जब पावर डिवाइड हो जाती है तो बैलेंस ऑफ पावर बना रहता है और चेक एंड बैलेंस रहता है। यानी कभी एग्जीक्यूटिव ज्यादा उछलने लगे तो जुडिशरी डांट लगा देगी, कभी लेजिस्लेचर ज्यादा उछलने लगे तो जुडिशरी डांट लगा देगी, कभी जुडिशरी ज्यादा उछलने लगे तो एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर डांट लगा देंगे, vice versa. So all the organs make sure that the democracy is functioning very nicely and efficiently. None of them have the unlimited power. All of them are at the equal level and valuable to the democracy. Next form of power sharing होती है वर्टिकल power sharing. अब वर्टिकल power sharing का एक और नाम होता है बच्चा, जिसपे एक आपका एक चैप्टर बना हुआ है, सिविक्स का जो दूसरा चैप्टर है वो पूरा है ही इस पे। इसे बोला जाता है federal form of power sharing. क्या form of? Federal form of power sharing. प्यार से बोलो तो फेडरलिज्म भी बोल सकते हो।
इसमें क्या होता है, देखो जब भी कोई देश बड़ा होता है ना, बड़ा बाय बड़ा I don't mean area wise, दुनिया पहली बात तो दुनिया की सारी डेमोक्रेसी में federal form of power sharing नहीं है जी, सारे में नहीं है, ये बात आप याद रखना। Not all the countries have a federal form of power sharing. For example, Sri Lanka doesn't have, Sri Lanka में नहीं है, belgium में है, इंडिया में है, ठीक है। तो फेडरल फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी में क्या होता है कि देश बहुत बड़ा होता है, या तो देश की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा होती है, या तो देश में रीजनल डाइवर्सिटी बहुत ज्यादा होती है, अलग अलग रिलीजन रहते हैं, अलग अलग कास्ट ग्रुप रहते हैं, अलग अलग लैंग्वेजेस रहती हैं, या तो देश में कोई ना कोई ऐसी कॉम्प्लेक्सिटी होती है कि देश को federal form of power sharing करनी पड़ती है। अब इंडिया के केस में क्या था कि हमारे देश में एक तो पॉपुलेशन भी ज्यादा, एरिया भी ज्यादा, साथ में लैंग्वेजेस भी ज्यादा, रिलीजन्स भी ज्यादा, तो सब कुछ हमारे पास बहुत सारी अलग अलग कम्युनिटीज थी। तो हम चाहते थे कि हम हर कम्युनिटी को आदर और सत्कार के साथ रखें। इसीलिए वर्टिकल power sharing में आप क्या करते हो कि दो लेवल ऑफ गवर्नमेंट बनाते हो। एक होती है union government, at least 2 level होते हैं इसमें, at least 2 level of governments, साथ में not all democracies have it. Example क्या है फेडरल का? belgium एंड इंडिया, साथ में स्पेन भी एग्जाम्पल है, स्विट्जरलैंड भी है, वो आप चैप्टर 2 में पढ़ोगे। तो एटलीस्ट 2 लेवल ऑफ गवर्नमेंट तो होते हैं इसमें। एक यूनियन गवर्नमेंट होती है जिसे आप सेंट्रल गवर्नमेंट भी बोलते हो, और एक स्टेट गवर्नमेंट होती है। जितनी स्टेट होंगी उसकी अलग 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 गवर्नमेंट होगी। अब इंडिया के केस में क्या है कि हमारा इकलौता ऐसा देश है जिसके फेडरल स्ट्रक्चर में 3 लेवल ऑफ गवर्नमेंट है। तो हमारी यूनियन गवर्नमेंट भी है, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट, यानी कि पार्लियामेंट में जो लोग बैठते हैं, है ना, जो हमारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है वो सेंट्रल गवर्नमेंट का पार्ट है। हमारे पास स्टेट गवर्नमेंट भी है, विधानसभा, भाई हरियाणा की अलग विधानसभा है, महाराष्ट्र की अलग विधानसभा है, केरला की अलग है, आसाम की अलग है। All the states have different state governments and at the same time we have local government also. हर गांव में हमारे पास ग्राम पंचायत देखने को मिलती है, शहर शहर में म्युनिसिपैलिटी या म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन देखने को मिलता है। So we have 3 level of the government. Local government पे हमने थोड़ा अलग अलग माहौल बना दिया है। लोकल गवर्नमेंट में डिपेंडिंग अपॉन कि शहर है या गांव है, तो या तो म्युनिसिपैलिटी देखने को मिलेगी या पंचायत देखने को मिलेगी, बट ये दोनों कॉन्स्टिट्यूट लोकल गवर्नमेंट ही करते हैं। तो कितनी लेवल ऑफ गवर्नमेंट है हमारे पास? 3 लेवल ऑफ गवर्नमेंट है। कितने ऑर्गन्स है हमारे पास? 3 है, लेजिस्लेचर, जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव। तो ऑर्गन्स और लेवल ऑफ गवर्नमेंट में कोई कंफ्यूजन मत रखना। ऑर्गन्स के पास इक्वल पावर होती है, लेवल्स के पास इक्वल पावर नहीं होती है। आप हमारे ही देश में देख लो, क्या लोकल गवर्नमेंट के पास जितनी पावर होती है, ग्राम पंचायत के पास जितनी पावर होती है, उतनी स्टेट गवर्नमेंट के पास होती है? नहीं, स्टेट गवर्नमेंट के पास ज्यादा पावर होती है। और जितनी स्टेट गवर्नमेंट के पास पावर होती है, क्या उतनी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर होती है? नहीं, हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास थोड़ी सी ज्यादा पावर है। तो मानो चाहे ना मानो, वर्टिकल फॉर्म ऑफ शेयरिंग में थोड़ी सी ज्यादा पावर होती है, क्योंकि जैसे सीढ़ियां कभी भी इक्वल हाइट की नहीं होती है। जब आप सीढ़ियां चढ़ते हो तो हमेशा ऊंची वाली जो सीढ़ी होती है उसकी हाइट ज्यादा होती है, नीचे वाली जो सीढ़ी होती है उसकी हाइट कम होती है।
सिमिलरली जितना आप ऊपर जाओगे वर्टिकल power sharing में उतनी पावर ज्यादा होती जाएगी। तो local government has the least, then the state government and then the union government. This type of structure is known as federal structure. सारी डेमोक्रेसी में नहीं है, belgium में भी है। तो वहां पे क्या है, दो लेवल ऑफ गवर्नमेंट है, एक है आपकी स्टेट की, एक है आपकी सेंटर की, और हमारे इंडिया में तीन लेवल ऑफ गवर्नमेंट है, ठीक है। Then third आता है अमंग डिफरेंट सोशल ग्रुप। पहली बात तो सोशल ग्रुप क्या होता है? A community of people, a community of people या ग्रुप ऑफ पीपल बोल दो simple, with a commonness that binds them. ये मैंने डेफिनेशन अभी अभी बनाई है, अभी अभी ऐसे डेफिनेशन बनाना सीखो। सोशल ग्रुप क्या होते हैं? ऐसे समुदाय, ऐसे लोगों के झुंड जिनमें कोई एक चीज कॉमन होती है जो उन्हें बांध के रखती है, उसे आप सोशल ग्रुप बोलते हो। जैसे मैं हिंदी बोलने वाली हूँ तो जो हिंदी बोलने वाले हैं अगर वो मेरी कम्युनिटी का पार्ट बनना चाहते हैं तो वो हिंदी वासी। अगर मैं हिंदी भाषी बोल रही हूँ तो जो भी हिंदी बोलता है वो उस कम्युनिटी का पार्ट हो गया। अगर मैं हिंदू बोल रही हूँ तो जो भी हिंदू है वो उस कम्युनिटी का पार्ट हो गया। अगर मैं मुस्लिम बोल रही हूँ तो जो भी मुस्लिम या इस्लाम प्रैक्टिस करते हैं वो उस कम्युनिटी का पार्ट हो गया, राइट। तो रिलीजन के बेसिस पे, लैंग्वेज के बेसिस पे, जेंडर के बेसिस पे, कल्चर के बेसिस पे आप अलग अलग कम्युनिटीज बना सकते हो। तो social groups are nothing. Social group छोटे भी हो सकते हैं, for example a group of students who like to paint, या सोशल ग्रुप बड़े भी हो सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल हिंदुइज्म या इस्लाम, राइट। सो सोशल ग्रुप का मतलब है लोगों का ऐसा झुंड जिनमें कोई चीज कॉमन है। अब पावर जब आप ऐसे सोशल ग्रुप्स के साथ शेयर करते हो, चाहे वो रिलीजियस बेसिस पे बने हुए सोशल ग्रुप हैं या लैंग्वेज बेसिस पे, लिंग्विस्टिक बेसिस मतलब लैंग्वेज बेसिस पे बने हुए सोशल ग्रुप है या कास्ट बेसिस पे बने हुए हैं, तब आप डेमोक्रेसी को स्ट्रेंथन करते हो। जैसे कि belgium के केस में हुआ। belgium के केस में क्या हुआ, कम्युनिटी गवर्नमेंट का कॉन्सेप्ट बनाया। फेडरल स्ट्रक्चर तो बना ही दिया था भाई, स्टेट गवर्नमेंट बनाई, वहां पे इक्वल डच और फ्रेंच लोग रखे, फिर brussels लेवल पे या स्टेट लेवल पे गवर्नमेंट बनाई जहां पे इक्वल फ्रेंच और डच लोग रखे, लेकिन फिर भी तीसरी तरीके की सरकार बनाई थी belgium में जिसका नाम था कम्युनिटी गवर्नमेंट, जो भाषा के लिए बनाई गई थी कि हर भाषा के लोग आपस में मिलकर अपने भाषा से रिलेटेड डिसीजन ले सके। क्यों बनाई, उसका क्या जरूरत थी? उसकी जरूरत सिर्फ इतनी थी कि सारे भाषाओं के लोगों वालों को अपनी भाषा के प्रति जो प्यार है और जो सत्कार है, जो आदर है, वो मेंटेन रहे। सिमिलरली हमारे देश में रिजर्वेशन है, हमारे पॉलिटिक्स में रिजर्वेशन है, चाहे वो लोकल गवर्नमेंट हो, चाहे स्टेट गवर्नमेंट हो, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट हो, हम SC community, schedule caste and schedule tribe and other backward classes community को हम क्या देते हैं, रिजर्वेशन देते हैं, पॉलिटिकल रिजर्वेशन देते हैं असेंबलीज में या पार्लियामेंट में, है ना।
असेंबली पार्लियामेंट का मतलब state government, central government, local government, सब जगह देते हैं। क्यों देते हैं हम? क्योंकि हम चाहते हैं कि, क्योंकि मेजॉरिटी जो है हमारे देश की वो अलग है, मेजॉरिटी अलग कास्ट ग्रुप है, है ना, मेजॉरिटी कास्ट ग्रुप है, वो अपने हाथ में पावर लेके माइनॉरिटी कास्ट ग्रुप को कहीं नीचा ना दिखाएं, कहीं उनका डेमोक्रेसी में आना रोके ना, इसलिए हम पहले ही सीट रिजर्व कर देते हैं कि इस सीट पे पर्टिकुलर कास्ट के लोग ही जीतेंगे या बैठेंगे, right? So that all the caste group and all the religion can be included in Indian democracy. So ये दोनों ही एग्जाम्पल हैं, belgium का कम्युनिटी गवर्नमेंट एंड इंडिया का रिजर्वेशन कॉन्स्टिट्यूएंसीज। ये दोनों ही एग्जाम्पल हैं कि आप कभी कभी सोशल ग्रुप के साथ, डाइवर्स सोशल ग्रुप के साथ, अलग अलग भिन्न भिन्न सोशल ग्रुप्स के साथ अच्छी गवर्नमेंट बनाने के लिए, अच्छी डेमोक्रेसी के लिए पावर शेयर करते हो, स्पेशली माइनॉरिटी के साथ पावर शेयर करते हो, क्योंकि मेजॉरिटी तो ऑलरेडी ज्यादा संख्या में, जितनी ज्यादा संख्या में आपकी कम्युनिटी होगी उतने ज्यादा लोग आपकी तरफ से बोलने वाले होंगे, तो आपकी बात तो आज ना कल मान ली जाएगी, लेकिन माइनॉरिटी को जरूरत है आपकी एक्स्ट्रा पुश की। अब कई लोग बोलते हैं मैम ये रिजर्वेशन जो है इक्वालिटी के खिलाफ है। इक्वालिटी के खिलाफ तो ये भी है कि देश में पर्टिकुलर कास्ट ग्रुप ज्यादा हो और पर्टिकुलर कास्ट ग्रुप कम हो। इक्वालिटी के खिलाफ तो ये भी है कि देश में पर्टिकुलर रिलीजन हावी हो और पर्टिकुलर रिलीजन को नीचा दिखाया जाए, है ना। सो इक्वालिटी की बात नहीं होती है डेमोक्रेसी में, इक्विटी की बात होती है, यानी कि जिसको जितनी जरूरत होती है हम उतना देते हैं, ना कि सबको समान चीजें मिलती है। तो माइनॉरिटी को अगर extra protection, extra rights, extra अधिकार की जरूरत है तो हम देते हैं, क्योंकि हम ऑलरेडी मान के चलते हैं कि उनका सदियों से शोषण होता हुआ आया है, एक्सप्लॉयटेशन होता हुआ आया है, या वो कम संख्या में है तो मेजॉरिटी उन पर हावी हो सकती है, ठीक है। Next, power sharing arrangement can also be seen in a way political parties, pressure groups and movements control or influence those in power. In a democracy, the citizen must have freedom to choose among various contenders for power. अब करते हैं political parties वाला। Political parties के बीच में भी power sharing होती है। Again, सारे देशों में नहीं होती है। यूके में, यूनाइटेड किंगडम, ग्रेट ब्रिटेन में नहीं होती है, यूएसए में नहीं होती है। क्यों नहीं होती भाई? क्योंकि वहां पे नंबर ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज कम है। जब वहां पे समुदाय भी कम है, अलग अलग तरीके के सोशल ग्रुप्स भी कम है, तो उनको रिप्रेजेंट करने वाली पॉलिटिकल पार्टीज भी कम है, ठीक है। यूके और यूएस में पता है बाय पार्टी सिस्टम है, दो ही पार्टी है वहां पे मेजर पार्टी, उन्हीं में से कोई जीत जाता है इलेक्शन। इंडिया और फ्रांस जैसे देशों में क्या होता है, कंटेम्प्रेरी का मतलब होता है मॉडर्न। मॉडर्न डेमोक्रेसी में क्या होता है, अब अमेरिका और यूके वगैरह बहुत पुरानी डेमोक्रेसी है, modern democracy, India is a modern democracy. तो मॉडर्न डेमोक्रेसी में क्या होता है कि बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज बन जाती हैं, जितने समुदाय होंगे उतनी पॉलिटिकल पार्टीज। आपने हमारे देश में देखा होगा कई पॉलिटिकल पार्टीज हैं जो स्टूडेंट के हक की बात करती हैं, कई हैं जो वर्कर्स के हक की बात करती हैं, कई हैं जो कम्युनिज्म की बात करती हैं, कई हैं सोशलिज्म की बात करती हैं, कई हैं वो रिलीजन की बातें करती हैं, कई हैं कास्ट की बातें करती हैं, कई हैं उसमें से भी सिर्फ Dalit section of the society का भला चाहते हैं, कई हैं सिर्फ हिंदूज का भला चाहते हैं। तो ऐसा बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज है हमारे देश में, डिपेंडिंग अपॉन कितने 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 समुदाय। कई हैं लैंग्वेज की बातें करती हैं कि हमारी लैंग्वेज अच्छी है, ये वाली लैंग्वेज का भला होना चाहिए, all of that. So we have different set of political parties. अब इस तरीके में क्या होता है कि क्योंकि सबको कोई ना कोई पॉलिटिकल पार्टी पसंद आ जाती है। अच्छा, सिंपल सा एक मैं एग्जांपल देती हूँ। मान लो आपके घर टीवी है, जो होगा ही, टीवी पे सिर्फ एक चैनल आ रहा है, कुछ बिजली बिजली खराब हो गई, आपका डिश खराब हो गया, टाटा स्काई खराब हो गया, टीवी पे सिर्फ एक चैनल आ रहा है, मान लो DD1, ठीक है, नेशनल टेलीविजन आ रहा है आपका, और वही देखना पड़ेगा। फिर अब बोर हो गए, चाहे मम्मी को देखना हो, चाहे पापा को देखना हो, आपको देखना हो, वही देखना पड़ेगा, एक ही चैनल आ रहा है। बट अगर आप बहुत सारे चैनल आ रहे हैं तो फिर मारामारी हो जाती है कि मैं तो ये देखूंगा, मैं तो ये देखूंगी, मैं तो ये देखूंगा, ब्ला ब्ला ब्ला, ठीक है, मुझे क्रिकेट देखना है, मुझे सीरियल देखना है, मुझे ये देखना है, न्यूज़ देखना है, इतने सारे लोग, इतनी सारी चॉइसेस। अब सिमिलरली जब हमारा देश आज़ाद हुआ था या जब भी कोई देश आज़ाद होता है तो कोई एक पॉलिटिकल पार्टी होती है जो बड़ी फेमस हो जाती है। जैसे हम जब आज़ाद हुए थे तो इंडियन नेशनल कांग्रेस बड़े पीक पे चलती थी, तो लोग उसी को वोट देते थे और वही पार्टी बार बार जीत जाती थी। जैसे जैसे देश की डेमोक्रेसी इवॉल्व हुई वैसे वैसे अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज बन गई, है ना, from Bharatiya Janata party to आपकी Bahujan Samaj party to Communist Party of India to Communist Party of India Marxist, so many different parties were formed, state level पे, लोकल लेवल पे, नेशनल लेवल पे। तो फिर लोगों की पसंद भी बदलनी शुरू हो गई। अब ये हाल है कि पावर किसी एक पार्टी को मिलती ही नहीं। अब इंडिया में तो 1990 के दशक से ऐसा हो गया है कि कभी कोई पार्टी अकेले मेजॉरिटी वोट्स हासिल ही नहीं कर पाती, तो पार्टीज को आपस में गुट बना के सरकार बनानी पड़ती है और इस गुटबाजी को बोला जाता है अलायंस। फिर से समझो, छोटू सा दिमाग, बड़ा सा कॉन्सेप्ट, लेकिन आएगा समझ, I promise you. अगर एक ही अच्छी पॉलिटिकल पार्टी है, बाकी सारी छोटी छोटी पॉलिटिकल पार्टी है, तो वही पॉलिटिकल पार्टी बार बार जीत जाती है, उसको मिल जाती है ट्रू मेजॉरिटी। जो पहले होता था इंडिया में, कांग्रेस जीत जाती थी जी बार बार। अब क्या हो गया मॉडर्न डेमोक्रेसी में, क्या हो गया, बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टी आ गई है, कुछ छोटी, कुछ बड़ी, कुछ थोड़ी छोटी, कुछ थोड़ी ज्यादा बड़ी, बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टी है। तो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को पूरे पूरे वोट नहीं मिलते हैं, है ना, पूरे पूरे वोट नहीं मिलते हैं। मान लो इसको 10% मिल गए, इसको 5% मिल गए, इसको 20% मिल गए, इसको 2% मिल गए, इस तरीके से वोट मिल गए। तो फिर क्या करती हैं पॉलिटिकल पार्टीज, आपस में गुटबाजी करके अपने सारे वोट्स को मिक्स करके मेजॉरिटी हासिल करती हैं और इसी को बोला जाता है अलायंस बनाना। अलायंस वर्ड का मतलब होता है बच्चा दोस्ती। क्या मतलब होता है? दोस्ती बनाना। तो अलायंस में क्या होता है कि दो या दो से ज्यादा पॉलिटिकल पार्टी या तो इलेक्शन से पहले गुटबाजी कर लेती हैं, क्योंकि उन्हें पता होता है कि भाई देखो पॉलिटिकल पार्टी को पता होता है कि इलेक्शन में क्या होगा, इतने परसेंट वोट मिल जाएंगे, मोर और लेस एक आधा परसेंट ऊपर नीचे होगा, वरना हमें इतने ही वोट मिलेंगे, इतनी रिसर्च तो वो करके बैठते हैं, ठीक है। तो या तो इलेक्शन से पहले वो लोग अलायंस बना लेते हैं, या फिर इलेक्शन के बाद जब उन्हें रिजल्ट दिख जाता है कि भाई अरे हम तो जीते ही नहीं, मेजोरिटी तो हमें मिली नहीं, तो जो पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं उनसे थोड़ा बहुत गुटबाजी करके बाद में सरकार बना लेते हैं। तो इस तरीके के सिस्टम को बोला जाता है गठबंधन की सरकार। गठबंधन का मतलब गांठ बांधना। गांठ बांधने के लिए दो और छोर तो होने जरूरी पड़ेंगे ना। शादी में आप देखते हो लोग गांठ बांधते हैं फेरों के टाइम पे, तो गठबंधन का मतलब है कि पॉलिटिकल पार्टीज का साथ आना। तो a type of the government which is formed by not just one political party but more than two political parties is known as coalition form of government, गठबंधन की सरकार। हमारे देश में पुराने टाइम से तीन ऐसे गठबंधन चले आ रहे हैं, तीन ऐसे अलायंसेस चले आ रहे हैं। एक अलायंस है एनडीए, एक है यूपीए और एक है लेफ्ट फ्रंट। ठीक है, ये तीन अलायंसेस हैं, बहुत फेमस है, इसमें से कोई पार्टी आती जाती रहती है। एनडीए जो है बीजेपी लीड करता है, यूपीए जो है Congress, Indian National Congress lead करता है, और लेफ्ट फ्रंट जो है Communist Party of India lead करती है। एनडीए का मतलब है नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, यूपीए का मतलब है यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस, और लेफ्ट फ्रंट का मतलब है लेफ्ट फ्रंट, जिसमें जो भी कम्युनिज्म वाली पार्टीज है वो सब आती हैं। तो अभी भी जो आप सरकार देख रहे हो, जिसे आप मोदी सरकार के नाम से जानते हो, जो हमारे सेंटर में जो सरकार है वो बीजेपी की सरकार नहीं है, वो एनडीए की सरकार है। हाँ, उस एनडीए में, उस अलायंस में सबसे ज्यादा वोट्स बीजेपी को मिले हैं, उस अलायंस में सबसे ज्यादा सीट्स बीजेपी के हाथ में है, लेकिन वो अलायंस पूरा हुआ है बाकी पार्टियों के सहयोग से। तो मॉडर्न डेमोक्रेसी में यही प्रॉब्लम अब देखने को मिलती है, specially in countries like India, जहाँ पे मल्टी पार्टी सिस्टम है, कि किसी भी पार्टी को ट्रू मेजोरिटी नहीं मिलती है। अभी रिसेंटली कर्नाटका में इलेक्शंस हुए थे जहां पे कांग्रेस को ट्रू मेजोरिटी मिली थी, वरना स्टेट लेवल हो चाहे सेंट्रल लेवल हो, हर जगह गठबंधन की सरकार ज्यादा देखने को मिलती है। पॉलिटिकल पार्टीज को अपने मतभेद भूल भाल के आके हाथ मिलाना पड़ता है सरकार बनाने के लिए। ठीक है, सो अभी सेंटर में जो चल रही है वो गठबंधन की सरकार है। ट्रू मेजोरिटी का एग्जाम्पल मैंने दे दिया, कर्नाटका की सरकार right now. Okay, so next is among pressure groups. तो अलायंस और कोलिजन में तो कोई डिफरेंस नहीं है ना बच्चा। अलायंस होता है वो जो आप दोस्ती फॉर्म करते हो, when more than two political parties come together to form a government, it is known as alliance, and when they form a government it's called coalition government. मतलब जो गुटबाजी की आपने उस गुट का नाम रख दिया अलायंस, जैसे कि एनडीए यूपीए, और उस गुट से जो आपने सरकार बनाई उस सरकार को आप बोलोगे गठबंधन की सरकार। तो सेंटर की सरकार का गुट कौन सा है? एनडीए, और सेंटर की सरकार का क्या नाम बोलोगे आप? गठबंधन की सरकार। ठीक है, इतना समझ आना चाहिए कोलिजन और अलायंस के बीच का डिफरेंस। प्रेशर ग्रुप्स क्या होते हैं? अब देखो डेमोक्रेसी में बहुत सारे लोग होते हैं यार, बहुत सारे लोग होते हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। अब सरकार कभी कभी कुछ प्रॉब्लम देख पाती है, कुछ प्रॉब्लम अनदेखा कर देती है, कुछ लोगों की बात सुनती है, कुछ लोगों की बात सुनती नहीं है। तो हम क्या करें, हम बैठे रहे कि सरकार हमारी प्रॉब्लम कब देखेगी और कब उसे सॉल्व करेगी? नहीं, हमें भी तो कुछ करना है यार, ऑब्वियसली प्रॉब्लम हमारी है तो हमें कुछ करना पड़ेगा। तो हम लोग प्रेशर ग्रुप बनाते हैं। इंडिया में या किसी भी दुनिया की डेमोक्रेसी में सिटीजन्स के पास ये पावर होती है कि वो प्रेशर ग्रुप्स क्रिएट करें ऑर्गेनाइजेशंस बनाए। उन ऑर्गेनाइजेशंस का काम होता है सरकार पे प्रेशर डालना। क्या काम होता है? प्रेशर डालना। तो लोग ऐसी ऑर्गेनाइजेशन बना लेते हैं जिनसे वो अपने इंटरेस्ट की रक्षा करते हैं, उनको जो भी प्रॉब्लम आ रही होती है वो सरकार के सामने पेश करते हैं। और ये सिर्फ सरकार पे प्रेशर डालने के लिए नहीं, अपने इंटरेस्ट को सिक्योर करने के लिए भी बनती है। जैसे FICCI है ना, ये FICCI हो गया, या फिर आपका पहले एक हुआ करता था ऑल इंडिया कांग्रेस हुआ करता था। ऐसे पॉलिटिकल समुदाय भी बनते हैं, ऐसे कॉमर्स से रिलेटेड भी बनते हैं, ऐसे बिजनेस से रिलेटेड भी बनते हैं, ऐसे बहुत सारे समुदाय बनते हैं। तो प्रेशर ग्रुप बेसिकली अपनी बात आगे रखने के लिए, अपना इंटरेस्ट आगे रखने के लिए, अगर आपने इंडिया में कोई ऑर्गेनाइजेशन स्थापित की है, लोगों को इकट्ठे लाए हो, तो उसे क्या बोल दोगे? Pressure group. Any confusion in this? Example बता दूं प्रेशर ग्रुप के? अच्छा चलो यहां लिख देती हूं। कैसे करते हैं, कौन सी टेक्निक लगाते हैं प्रेशर ग्रुप वाले? Techniques used by pressure group to secure their interest. भाई सरकार पे एक प्रेशर कैसे डालते हो, अपनी जरूरतें का ख्याल कैसे रखते हो, गुटबाजी करके कैसे, मतलब क्या करते हो ऐसा, धरना देते हो आप, लॉबिंग करते हो, प्रोटेस्ट करते हो, आप प्रोपेगेंडा करते हो, यानी कि लोगों तक अपनी बात पहुंचाते हो। ऐसे अलग अलग तरीके से आप क्या करते हो, आप नुक्कड़ नाटक से लेके और एसोसिएशन बनाने तक बहुत सारे प्रेशर ग्रुप्स होते हैं, बहुत सारे। एग्जाम्पल लिख देती हूं मैं, All India Trade Union Congress, All India, ये सिर्फ ट्रेड के लिए बना है, ट्रेड यूनियन कांग्रेस, इसे प्यार से हम क्या बोलते हैं, AITUC। एक और एग्जांपल दे देती हूँ, National Student Union of India, NSUI, National Student Union of India, NSUI। These are examples of pressure group. ठीक है, मैम प्रेशर ग्रुप और इंटरेस्ट ग्रुप में डिफरेंस क्या होता है? देखो प्रेशर ग्रुप बड़े होते हैं थोड़े, जैसे ये था National Student Union of India. अब स्टूडेंट से रिलेटेड कोई भी बात होगी तो NSUI उसे मुद्दा बनाएगा, चाहे एग्जाम कैंसिल करने हैं, चाहे एग्जाम करवाने हैं, चाहे एग्जाम्स के बीच में डेट्स बदलवानी है, स्टूडेंट को जो भी प्रॉब्लम होगी National Student Union of India उसे रिप्रेजेंट करेगा। इंटरेस्ट ग्रुप एक पर्टिकुलर इंटरेस्ट के लिए बना जाता है। मान लो सिर्फ वर्कर्स, कॉटन फैक्ट्री में काम करने वाले वर्कर अगर अपना इंटरेस्ट ग्रुप बना रहे हैं, अपनी ट्रेड यूनियन बना रहे हैं, that is an example of interest group. उनका बाकी वर्कर से कोई लेना देना नहीं है, उनको सिर्फ कॉटन वर्कर से लेना देना है। तो pressure groups are bigger groups जिनमें बहुत सारे मुद्दे डिस्कस किए जाते हैं। Interest groups are smaller groups जिसमें एक आधा इंटरेस्ट ही डिस्कस किया जाता है। Then there are movements. कभी कभी क्या होता है कि प्रेशर ग्रुप कोई मूवमेंट चलाते हैं, कभी कभी होता है कि कोई मूवमेंट जाके बाद में एक ऑर्गेनाइजेशन में डेवलप हो जाती है। आपको याद होगा कुछ सालों पहले अन्ना हजारे जी अनशन पे बैठे थे। अन्ना हजारे जी के अनशन से बाद में जाके हमने उसका कल्मिनेशन देखा कि आम आदमी पार्टी ही बन गई। तो वो एक मूवमेंट था, वो एक मूवमेंट चला था, एंटी करप्शन मूवमेंट। उससे हमने देखा कि बाद में एक पार्टी बनते हुए, ऐसा नहीं है कि उस अनशन पे जितने लोग बैठे थे सब आम आदमी पार्टी के मेंबर्स बन गए, बट वहां से हमने एक पॉलिटिकल पार्टी का बर्थ होते हुए देखा है। सिमिलरली नर्मदा बचाओ आंदोलन है, वो किस लिए किया गया था? सरदार सरोवर डैम है आपका नर्मदा पे। सरदार सरोवर डैम की वजह से वहां से बहुत सारे ट्राइबल लोगों को अपने घर से बेघर होना पड़ा था, बहुत सारे पेड़ों की कटाई हुई थी। सरकार ने बोला था कि उन ट्राइबल लोगों को रिहेबिलिटेट करेगी, लाइवलीहुड फिर से लाके देगी। सरकार ने बहुत अच्छी जॉब नहीं की, बहुत सारे ट्राइबल लोग नाराज थे। तो उस पर देश के कई सारे सोशल वर्कर ने, एनवायरमेंटलिस्ट ने, बहुत सारे बॉलीवुड एक्टर्स ने भी मिलके एक चलाई थी मुहिम जिसका नाम था नर्मदा बचाओ आंदोलन, राइट। तो नर्मदा बचाओ आंदोलन जब चला था तो सिंपल प्रोटेस्ट था, सिंपल मूवमेंट थी जहां आप सिर्फ धरना देके बैठे थे। बाद में नर्मदा बचाओ आंदोलन क्या बन गया था? ऑर्गेनाइजेशन बन गया था। ऑब्वियसली देखो अब उस ऑर्गेनाइजेशन के पास एक लोगो भी है, 30 साल से वो ऑर्गेनाइजेशन चल भी रहा है, वो ऑर्गेनाइजेशन अब आसपास के सारे ट्राइबल लोगों का ध्यान रखता है। तो movement can become an organisation और an organisation can start doing an movement. क्यों ऐसा? क्योंकि जब सरकार आपकी बात नहीं सुनती है तो नॉन वायलेंटली ही सही, लेकिन आपको अपनी बातें सरकार तक पहुंचानी पड़ती है। अभी जंतर मंतर पे एक मूवमेंट चल रहा है, आप जानते हो, आप न्यूज में देख रहे होगे कि हमारे देश के जो रेसलर्स हैं वो मूवमेंट चला रहे हैं जंतर मंतर पे। तो वो भी एक तरीका के क्या है, एक प्रोटेस्ट है, एक मूवमेंट है। वो मूवमेंट डेमोक्रेसी का एक हिस्सा है। उस मूवमेंट को अगर आप बंद कराते हो तो वो डेमोक्रेसी के खिलाफ है, क्योंकि लोग सिर्फ अपनी बातें अपने सरकार के आगे नहीं रखेंगे पीसफुली तो फिर कैसे चलेगी democracy? Democracy is of the people, for the people, by the people. It is not for the government.
It is not for the foreign countries, it is for the people of India, right? So these are some form of power sharing that the democracy have. जल्दी से एक बार हम प्रीकैप करते हैं। Power sharing is desirable because of two reason, moral and prudential. Prudential reason कहता है कि पावर शेयर नहीं करोगे तो दंगे हो जाएंगे। मॉरल रीजन कहता है कि power sharing तो डेमोक्रेसी की आत्मा है। power sharing के अलग अलग तरीके, पहला तरीका है हॉरिजॉन्टल, जिसमें कोई ऊंचा नीचा नहीं होता है, तीन ऑर्गन्स होते हैं, legislative, executive, judiciary. Then power sharing in a vertical manner, जिसमें एटलीस्ट दो लेवल होने चाहिए गवर्नमेंट के, सेंटर के पास ज्यादा पावर होती है, स्टेट के पास थोड़ी कम। इंडिया में तीन लेवल हैं, सेंटर, स्टेट, लोकल, राइट। तीसरा, between different social group, Belgium की कम्युनिटी गवर्नमेंट और इंडिया की रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसीज दोनों ही एग्जाम्पल हैं कि माइनॉरिटी के साथ पावर कैसे शेयर की जाती है। चौथा है आपका pressure group and political party वाला, जो मैंने अभी अभी ताज़ा ताज़ा पढ़ा है तो आपको याद ही होगा। दो होमवर्क क्वेश्चन दे रही हूँ बच्चा, एक है ये असर्शन एंड रीजनिंग। असर्शन बोल रहा है कि फ्रेंच स्पीकिंग कम्युनिटी जो थी belgium की वो काफ़ी अमीर और पावरफुल थी। रीजन बोल रहा है कि बेल्जियन गवर्नमेंट जो है वो फ्रेंच कम्युनिटी को, फ्रेंच बोलने वाले लोगों को फेवर करती थी। एक क्वेश्चन भी दे रही हूं मैं जो CBSE 2011 में 3 मार्क्स का बोर्ड एग्जाम में पूछा गया है, differentiate between horizontal and vertical division of power. इसका आंसर डिस्क्रिप्शन में जो आपको PDF है या जो आपको PDF मैं Telegram Channel पे दूंगी अभी उसमें मिलेगा, लेकिन पहले खुद से सॉल्व करने की कोशिश करना। 3 मार्क्स के लिए 3-3 पॉइंट्स लिखने की कोशिश करना, then you will get to see the answer. देख रहे हो आंसर इसी स्लाइड पे, लेकिन आप पहले खुद से करना। So thank you so much and I will see you next time with another chapter. Development chapter करना है हमने। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो। क्लास 10th और क्लास 11th में भी मैं आपके रहूंगी साथ, स्टडी टिप्स से लेके हम पूरे पूरे SST के चैप्टर्स, बायोलॉजी सब कुछ इसी चैनल पे करते हैं। So I will see you next time.